पीएम आवास योजना के तहट गाओं में निवास करने वाले लोगों को सरकार पक्ते मकान बनाने के लिए डेड़ लाक रूपे की मदद कर रही है किन्तु छिनवाड़ जिले के गीदल ढहना गाओं में असोग जैसे 11 परिवार लोग पिछले दो साल से पीएम आवास योजना के लिए कई बार आवेदन कर चुके हैं अवास से संबन्दित ये समस्या हैं हमारे वार्ड नंबर 11 में क्योंकि इस वार्ड नंबर 11 में अभी तक किसी को पीएम यो आवास हुजना के अंतरगत किसी को सुविधा नहीं मिली है और ना ही किसी किसी ऐसे व्यक्ति भी हैं कि जिसके यहां घर में चार दिवारी भी नहीं है जहां पर ना दर्वाजा है ना गेट है कुट्ता बिल्ली को आना जाना रहता है समागरिय बहार रहती है इससे चोरी होना का भी बहर रहता है सोने को बयवस्ताएं नहीं है, बारिस के समय में पानी से बचने के लिए जगे नहीं है, बारिस आती है तो तपकता है नीचे, इसे दाना पानी गीले भी होते हैं, मजबरन कभी-कभी ऐसा भी आता है कि जो भी समाग रहते ही दूसरे गर कर रखना पड़ता है, तो मैं हम लोग दो बच्ची हैं, हम दो मिया बीबी है और एक पिताजी हैं, मैं तूटी बोटी जोक्री में रह रहा हूँ गैसे भी और मेरे घर मानने के लिए कोई समस्या कोई बता ही ने रहे, सर्पन सचुई लोग एक तूचाले का मात पास खेती बारी है जरूर लेकिन खेती बारी कुछ हो भी नी रहा कभी बारी सोरी कभी नी हो रही है, अब जरासम अक्का वक्का हुए थे, तो यह देखो, खाली धंड पड़ा हो पूरो, खापी के बरावार मैं आप से यह पूचना चाहता हूँ कि जो सरकार जो योजनाए बना रही है, जैसे कि मुक्हमंत्री आवास योजनाप, अंतरगत आवास बन रहे हैं, तो इन योजनाओं का लाब हम जैसे गरिब लोगों को अगर नहीं मिल पा रहा है, तो मैं आप से ही जानना मैं आप सभी इस वीडियो देखने वाले दर्सकों से अपील करूँगा कि आप हमारे तामिय ब्लाग के सियो सिरी यादाव जी से 072, 24, 23, 02 में बात कर उन पर दवा बनाये ताकि गीदल ढहना गाउं में पीएम अवास योजनाप लाब मिल सके, मैं राजी परतेती मद्यप